तो फ्रेंट्स आज हम अनमोक्स करेंगे MI के तरफ से आने वाला Redmi Book Pro बोक्स में हमें सबसे पहले charger देखने को मिलता है जो कि normal round pin वाला charger ही है और यह C type नहीं है यहाँ हमारा laptop जो metallic body में काफी slim सा लग रहा है और सामने Redmi का logo है पीछे की तरफ हमें DTS Auto की branding देखने को मिल जाती है क्योंकि इसमें दो दो वोट के दो speaker लगे हुए हैं जो कि DTS sound support करते हैं left side में आपको 2 USB 3.0 port, 1 HDMI port और यहां charger लगाने के जगा मिलती है right side में आपको 3.5 mm jack, card reader, USB 2.0 port और एक Ethernet port मिलता है इस laptop का weight around 1.8 kg तो इसमें आपको 15.6 inch की full HD anti-clear display मिल जाती है core i5 11 generation का processor है, Intel Iris XC graphics के साथ साथ ही इसमें आपको 512 GB PCI NVMe M.2 की storage देखने को मिलते हैं और RAM की बात करो तो इसमें 8 GB DDR4 RAM है keyboard के बटन काफे smooth है और यह trackpad का size भी बहुत बढ़ा है तो मजा आएगा